नमस्ते, नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? सभी प्यारे बच्चों को हमारा नमस्कार। सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है आपके प्यारे से परिवार Rojgar with Ankit Defence YouTube channel पर। आप सभी एकदम बेहतरीन है, एकदम मजे में हैं और बहुत अच्छे से आपकी चल रही है पढ़ाई और आपकी पढ़ाई को, आपकी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए चलिए चल चुके हैं आप लोगों के प्रैक्टिस सेट। तो प्यारे बच्चे, आज 18 तारीख है और हमने वादा करा था कि 18 तारीख से आपकी नर्सिंग असिस्टेंट के बायोलॉजी के प्रैक्टिस सेट दोपहर एक बजे से शुरू हो जाएंगे। तो चलिए वो टाइम अब आ चला है, अपने <clears throat> प्रैक्टिस सेट को कर देते हैं शुरू। तो सभी बच्चों को एक बार कंफर्मेशन देनी है कि आपको मेरी आवाज़ पहुंच रही है या वीडियो में कोई दिक्कत हो किसी भी तरीके की, तो जल्दी से बताएं। अगर सब कुछ सही चल रहा है तो आप लोग थम्स अप कर दीजिएगा भाई, कमेंट सेक्शन के अंदर सभी बच्चे थम्स अप कर दीजिएगा अगर क्लास एकदम बढ़िया चल रही है तो। भाई जय माँ सरस्वती, नमस्कार सभी बच्चों को, राधे राधे, जय हिंद जय भारत। एकदम से जब भी सभी बच्चे बढ़िया हैं और अंगूठे मुझे आपके दिखने शुरू हो चुके हैं, बहुत बेहतरीन, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। आ जाओ भाई, आज के प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न आपके सामने है। टाइम टेबल वैसे सभी बच्चों को पता ही होगा कि नर्सिंग असिस्टेंट के लिए जो आप लोगों के प्रैक्टिस सेट्स चलते हैं इनका टाइम टेबल किस तरीके से है। सुबह छह बजे आप मैथ्स की क्लास लेते हो जो कि कंटिन्यू आपकी चली रही है। आज 18 तारीख है तो आज आपकी एक बजे बायोलॉजी भी शुरू हो चुकी है, कंटिन्यू चलेगा। आज ही आप लोगों की टेक्निकल फिजिक्स की क्लासेस भी या टेक्निकल फिजिक्स का प्रैक्टिस सेट भी शुरू होने वाला है क्योंकि आज 18 मार्च है, ठीक है। और बेटा टेक्निकल केमिस्ट्री आप लोग शाम को छह बजे करते हो और जीएस का प्रैक्टिस सेट आपका चलता है शाम को सात बजे। चलो तो भाई पहला क्वेश्चन से आपको रूबरू करा दिया जाए सभी प्यारे बच्चों को। तो आओ भाई, फर्स्ट क्वेश्चन है, जठर रस में डूबने पर पीएच पेपर का रंग कैसा हो जाएगा? What will be the colour of pH paper when deep in gastric juice? तो जो हम लोगों के पेट में गैस्ट्रस जूस बनता है, अगर उस गैस्ट्रस जूस में हम लिटमस पेपर को डुबा देते हैं तो लिटमस पेपर का कलर या जो ये है आप लोगों का जठर रस, ये आ, कैसा कर देगा प्यारे बच्चे, कलर किस तरीके का होगा ये आपको बताना है। जठर रस में डूबने पर पीएच पेपर या लिटमस पेपर एक ही बात है, तो बताएं जल्दी से किस कलर में कन्वर्ट हो जाएगा पीएच पेपर, नीला, लाल, पीला या हरा पीला, ब्लू, रेड, येलो या फिर ग्रीन, येलो, किस कलर में चेंज होगा? बच्चे जा रहे हैं बी ऑप्शन के साथ और बी है यहाँ पर लाल, तो क्यों ना लाल पर ही लगा दिया जाए टिक। तो बिल्कुल सही बात है प्यारे बच्चों, जब आप अपने पेट के अंदर बात करते हो जठर रस की, तो जठर रस होता है प्रकृति में अम्लीय, यानी कि ये कैसा होता है भाई? एसिडिक नेचर का होता है, अम्लीय होता है। क्यों मैडम जी? क्योंकि इसके अंदर पाया जाता है एक अम्ल। कौन सा अम्ल है जो जठर रस में होता है? HCl। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है हमारे पेट के अंदर जो जठर रस होता है उसमें, और जठर रस जो है HCl के कारण अम्लीय हो जाता है। और आपको पता है कि अम्ल जो होते हैं वो जब पीएच पेपर पर डाले जाते हैं या लिटमस पेपर जो होता है जब उस पर अम्ल डाले जाते हैं तो वो क्या कर देते हैं? नीले को लाल कर देते हैं। नीला रंग जो होता है वो लाल में कन्वर्ट हो जाता है। तो क्योंकि जठर रस भी क्या है बेटा? अम्लीय प्रकृति का है, इसीलिए ये भी कर देगा पीएच पेपर को लाल, ठीक है, इसीलिए ये भी कर देगा पीएच पेपर को लाल। अच्छा, अगर मैं आप लोगों को पूछूं कि हमारे पेट के, हमारे लीवर के अंदर जो बाइल जूस बनता है, हमारे लीवर के अंदर जो पित्तरस बनता है प्यारे बच्चे, अगर इसको पीएच पेपर पर डाला जाए तो पित्तरस जो है पीएच पेपर का कलर कैसा कर देगा? जल्दी बताओ, पित्तरस जो है पीएच पेपर का कलर कैसा कर देगा? तो फिर आप कहेंगे कि मैम पित्तरस होता है प्रकृति में क्षार, ये है प्यारे बाल को एल्केलाइन प्रकृति का। अब एल्केलाइन है तो भैया क्षार है, और क्षार क्या करते हैं? क्षार जो होते हैं वो लिटमस पेपर को कर देते हैं नीला, यानी ये कर देगा लाल लिटमस पेपर को नीला, या हम सीधा सीधा बोल सकते हैं कि ये कर देगा लिटमस, लिटमस पेपर को नीला। ठीक है भाई, समझ में आ गई बात? चलो आ जाओ, चल रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके यहाँ जो आज का प्रैक्टिस सेट है इसका जो दूसरा प्रश्न है वो है निम्न में से क्या आहार नाल में अम्लीय आहार को क्षारीय में परिवर्तित करता है? देखो बहुत अच्छा सा प्रश्न है और जिन बच्चों ने मेरी बात को बड़े ध्यान से सुना होगा वो इसका क्या कर देंगे, रिप्लाई बहुत अच्छे से एकदम सही करेंगे, यानी एग्जाम में दो नंबर लेकर चले जाएंगे यहाँ से। चलो बताओ, which of the following converts acidic food into alkaline in the alimentary canal? आपकी आहार नाल के अंदर वो कौन है जो भोजन को, ठीक है, क्या कर देता है, क्षारीय करना करता है या क्षारीय में परिवर्तित कर देता है? जठर रस करेगा ये काम, आंत्र रस करेगी, पित्तरस करेगा या अग्नाशय रस करेगा? Gastric juice, intestinal juice, bile juice, pancreatic juice, कौन करेगा इस काम को? तो सभी बच्चे बोल रहे हैं भाई बाइल जूस तो बहुत बेहतरीन, बहुत मजा आया देखकर, बहुत अच्छा लगा। जो भी बच्चे सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं उनको बधाई हो, उनका एक प्रश्न जो था बिल्कुल आप एग्जाम में बहुत अच्छे से इसको करके आने वाले हो। ठीक है, तो सी होगा यहाँ पर सही, क्योंकि मैंने अभी भी बताया था कि पित्तरस की प्रकृति होती है क्षारीय, और क्षारीय प्रकृति है तो that's mean ये खाने में मिलकर खाने को क्षारीय बनाने का काम कर सकता है। ठीक है, चलो आ जाए आगे बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्या है, थर्ड प्रश्न है आप लोगों का, थर्ड क्वेश्चन है, ड्यूडेनम का भाग है भाई, ड्यूडेनम जो होता है वो किसका भाग है बताएंगे जल्दी से। Duodenum is a part of, duodenum किसका भाग है प्यारे बच्चे? छोटी आंत का, बड़ी आंत का, पित्ताशय का या अंडाशय का? ड्यूडेनम किसका भाग है? जो भी बच्चे यहाँ ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं वो एकदम एक्यूरेसी के साथ अपना प्रश्न बता रहे हैं, तो बहुत बढ़िया, छोटी आंत का भाग होता है भाई ड्यूडेनम। अगर हम छोटी आंत की बात करते हैं तो हमारी जो छोटी आंत है इसके कितने भाग हैं? छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, तीन ही भाग बड़ी आंत के भी हैं। अब आपको पूछ ले छोटी आंत के कौन कौन से हैं, तो एक तो यही होता है ड्यूडेनम, एक तो हमारा यही है प्यारे बच्चे ड्यूडेनम, दूसरा होता है जेजुनम, दूसरा है भाई जेजुनम, ठीक है, और तीसरा होता है इलियम, तीसरा होता है इलियम जिसको हम शेषांत्र भी बोलते हैं, शेष आंत्र, ठीक है, इसको बोल देते हैं मध्य आंत्र, मध्य आंत। और ड्यूडेनम तो लिखा हुआ ही आपको पता है। तो बेटा ये तीन छोटी आंत के भाग हैं, तो ड्यूडेनम छोटी आंत का सबसे पहला भाग होता है और इलियम सबसे अंतिम पार्ट होता है छोटी आंत का। और छोटी आंत में ही होता है भोजन का पूर्ण पाचन। कभी भी पूछे कि कौन सी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है, सभी जानते हैं छोटी आंत के अंदर होता है कंप्लीट डाइजेशन ऑफ फूड, ठीक है। अगर हम बात करते हैं बड़ी आंत की, तो भाई बड़ी आंत के भी तीन भाग होते हैं। अगर बड़ी आंत के तीन भाग हमसे एग्जाम में पूछ ले तो हम कौन कौन से बताएंगे भाई? तो एक तो बताओगे आप सीकम, फिर बताओगे आप कोलन, ठीक है, और फिर बताओगे आप रेक्टम। तो तीन भाग होते हैं हमारी बड़ी आंत के भी, सीकम, कोलन, रेक्टम। सीकम वो जगह है जहां पर तुम्हारी छोटी आंत और बड़ी आंत जाकर मिलती है। तो छोटी आंत और बड़ी आंत जिस जंक्शन पर जाकर जुड़ती हैं, छोटी आंत और बड़ी आंत जहां पर जाकर मिलती हैं, उसी जगह को कहते हैं सीकम। तो सीकम क्या है भाई? छोटी आंत और बड़ी आंत के मिलने की जगह है सीकम जो, ठीक है। गॉल ब्लैडर क्या काम करता है? अगर आपको यहां से प्रश्न आ जाए कि गॉल ब्लैडर पित्ताशय क्या काम करता है, तो पित्ताशय बेटा पोल की जरूरत नहीं है, अगर पोल लगेगा तो एक्स्ट्रा चीजें समझ नहीं पाओगे, ठीक है। इसीलिए हमारा उद्देश्य ये है कि प्रश्न एक हो, उसके चार ऑप्शन अगर समझने वाले हैं, समझने के लिए जरूरी है, तो वो भी समझा दिए जाए साथ के साथ, ठीक है। समझ में आ गई? मैम इंग्लिश बैच मिलेगा क्या? आ, हाँ बेटा बिल्कुल मिलेगा, आप लोगों को बिल्कुल मिलेगा। आ जाओ आगे बात करते हैं। अब हम लोग पाए पाम छुई छुआ भाई सभी को। अब देखो गॉल ब्लैडर में क्या होता है, पित्तरस का संचय होता है। पित्तरस का संचय जो आप लोगों के आ, लीवर जो होता है ये पित्तरस निकालता है, इसका संचय होता है गॉल ब्लैडर के अंदर, है ना। ओवरी क्या होती है? ओवरी महिलाओं में होती है और यही बनते हैं अंडाणु। अंडाणु का निर्माण होता है ओवरी में। अंडाणु का निर्माण, जो अंडे बनते हैं महिलाओं में, उनका निर्माण होता है ओवरी में।
तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही होगा। आ जाओ फोर्थ नंबर के क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। किस प्रक्रिया के द्वारा आहार नली में भोजन जाता है? By which process does food enter the alimentary canal. कई बच्चे सो, बच्चे तो ये सोच रहे होंगे कि मैम एलिमेंट्री कैनाल क्या है। तो एलिमेंट्री कैनाल मैंने बताया था ना, आपके मुख से लेकर गुदा तक, आपके मुख से लेकर गुदा तक एक पूरी नलिका फैली हुई है जिसको कहते हैं आहार नाल, एलिमेंट्री कैनाल। ठीक है, इसी में आपका पेट आता है, इसी में तुम्हारी आंतें आती हैं, इसी में तुम्हारी फूड पाइप, इसी में तुम्हारा मुख, ये सब आहार नाल होती है। तो आहार नाल के अंदर जो भोजन डाला जाता है वो किस प्रक्रिया द्वारा जाता है? अंतर्ग्रहण, पाचन, आत्मसातकरण या निष्कासन। इजेशन, डाइजेशन, एसिमिलेशन या एक्सक्रीशन भी इसको आप बोल सकते हो, एक्सक्रीशन भी इसको आप बोल सकते हो। तो बताओ कौन सी प्रक्रिया द्वारा आहार नाल में खाना जाता है? यहाँ पर भी बच्चे आंसर कर रहे हैं मैम ए लगा दो, ए लगा दो, ए लगा दो। इसका मतलब बहुत बेहतरीन तैयारी चल रही है तुम सबकी। तो बिल्कुल भाई ए होगा, ए होगा बिल्कुल यहाँ पर सही। इंजेशन, मैंने बताया था कि जब हम खाना खाते हैं तो खाने का जो पाचन हमारे शरीर में होता है वो पांच चरणों में होता है। सबसे पहला चरण यही है बेटा अंतर्ग्रहण। तो सबसे पहला चरण होता है अंतर्ग्रहण, इसी के द्वारा खाना मुख में डालते हैं। इसके बाद होता है दूसरा चरण पाचन का। इसके बाद तीस, <clears throat> तीसरा चरण होता है अवशोषण का, जिसको हम एब्जॉर्प्शन बोलते हैं। और इसके बाद होता है आत्मसातकरण या स्वांगीकरण जिसको बोलते हैं, स्वांगीकरण, आत्मसातकरण या स्वांगीकरण बोल दो। और लास्ट में होता है उत्सर्जन। तो ये पांच चरण होते हैं भोजन को पचने के हमारी आहार नाल के अंदर। तो इसी प्रक्रिया द्वारा जो भोजन होता है वो आपके मुख से आपकी आहार नाल में जाता है। ठीक है, तो बिल्कुल ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा आप लोग। क्लियर? चलो भाई आ जाओ। एलिमेंट्री कैनाल की जब बात चली है आहार नाल की, तो कौन मुझे बताएगा आहार नाल की लंबाई कौन कौन सी होती है? आहार नाल की जो लेंथ होती है वो कितनी होती है? कौन बच्चा मुझे साथ के साथ बताकर चलेगा? तो हमारी जो एलिमेंट्री कैनाल होती है ना, इसकी लंबाई अगर टोटल लेके चलूं मैं तो आठ से दस मीटर आप लोग बता सकते हैं। कई जगह आठ से नौ भी होता है, कई जगह नौ से दस भी होता है। तो मैंने दोनों ही वैल्यू लिखवा दी, आठ से दस मीटर। ठीक है, समझ में आई बात? हाँ बहुत बढ़िया। आ जाओ आगे बात कर रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। पांचवा प्रश्न आपके सामने आ रहा है, पांचवा प्रश्न आप लोगों के सामने अब पधारा जा रहा है भाई। बहुत बढ़िया, सब बच्चे बहुत एकदम सही आंसर दे रहे हैं। आठ से नौ भी सही है और अगर मैं बोलूं आठ से दस तो वो भी सही है। ठीक है, चलो आ जाओ।
अब है इनमें से कौन सा आंत से बचे हुए और अवशोषित वसा का परिवहन करता है? Which of the following transport digested and absorb fat from the intestine. जब आपकी आंत में जो फैट है वो पूरी तरीके से पच गया है, पूरी तरीके से उसका पाचन हो गया है, तो अब कौन है जो उस पचे हुए फैट को ट्रांसपोर्ट करेगा, उस पचे हुए फैट का स्थानांतरण करेगा, परिवहन करेगा? तो जल्दी से बताओ, शिरा करती है ये काम, प्लाज्मा करता है, लसीका करती है, प्लेटलेट्स करती है। किसके द्वारा पचा हुआ फैट आपके शरीर में भेजा जाएगा, आपके शरीर में परिवहन किया जाएगा? जल्दी बताओ, वेन, शिराएं, प्लाज्मा, लिम्फ या फिर प्लेटलेट्स। तो कुछ बच्चे यहाँ पर बी के साथ जा रहे हैं, कुछ बच्चे यहाँ पर डी के साथ जा रहे हैं। तो सही मैं बता देती हूँ आप सभी को, यहाँ पर होगा सी आंसर आपका सही, लसिका के द्वारा। सी आंसर यहाँ पे सही होगा लिम्फ। आपके शरीर में एक सिस्टम होता है लिम्फेटिक सिस्टम जिसको बोलते हैं, लिम्फेटिक सिस्टम। ये लिम्फेटिक सिस्टम यही काम कर रहा है कि जो आपके शरीर में फैट पच गया है उसको ट्रांसपोर्ट कर रहा है, साथ ही आपको इम्यूनिटी दे रहा है, ठीक है। तो लिम्फेटिक सिस्टम में क्या होती है, इनमें केवल डब्ल्यूबीसी पाई जाती है, केवल डब्ल्यूबीसी मिलती है आपको लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर। यहाँ पे आरबीसी नहीं होती, प्लेटलेट नहीं होती, केवल डब्ल्यूबीसी होती है, ठीक है। तो यही आपके शरीर में क्या करता है, फैट को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। अच्छा, कभी आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि जब हमारी आंतों के अंदर फैट पच जाता है और आंतें उसको एब्जॉर्ब करती है तो किस रूप में करती हैं, तो आप लोग बताकर चलोगे प्यारे बच्चे, काइलोमाइक्रोन, काइलोमाइक्रोन के रूप में, काइलोमाइक्रोन के रूप में वसा का अवशोषण होता है बेटा, वसा का अवशोषण होता है। तो वसा जो अवशोषित होती है ना, वो होती है काइलोमाइक्रोन के रूप में, ठीक है। तो वसा का अवशोषण होता है, कर लेना है की जगह, ठीक है। तो प्यारे बच्चे काइलोमाइक्रोन क्या है, कभी आपको ये पूछ ले, तो काइलोमाइक्रोन वसा का ही एक रूप है। और जब आपकी आंतों के अंदर वसा का अवशोषण होता है तो आंत में वसा का अवशोषण काइलोमाइक्रोन के रूप में होता है, ये बात भी याद रखना। चलो, तो लिम्फ यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, शिराओं में कैसा खून होता है? शिराएं तो खून को ले जा रही हैं और अशुद्ध रुधिर बहता है शिराओं में, अशुद्ध रुधिर होता है शिराओं के अंदर। अगर हम प्लाज्मा की बात करें तो प्लाज्मा रुधिर का तरल भाग है प्यारे बच्चे। किसका तरल भाग है? प्लाज्मा होता है रुधिर का तरल भाग। जो आपके शरीर के अंदर रुधिर है ना, उसका तरल भाग होता है प्लाज्मा। आगे बात कर ली लसीका की, प्लेटलेट क्या होती हैं? तो प्लेटलेट होती हैं एक तरीके की रुधिर कोशिका। प्लेटलेट्स होती हैं रुधिर कोशिका, यानी आपके शरीर में जो ब्लड है इसमें तीन तरीके की कोशिकाएं होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, ठीक है।
समझ में आई भाई बात? आगे बढ़े। एसएससी जीडी वाली साइंस से हो जाएगा बेटा, एसएससी जीडी वाली साइंस इससे हो जाएगी। अगर एसएससी जीडी वाली साइंस से एनए कर रहे हो तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा मामला, ठीक। चलो आ जाओ, आगे बात कर रहे हैं अब हम छठा प्रश्न। लार ग्रंथियों से डैश डैश एंजाइम स्त्रवित होता है। जो आपके मुंह में लार ग्रंथियां हैं इनसे कौन सा एंजाइम निकलता है बताओ। From salivary gland dash dash enzyme are secreted. इसका आंसर सभी बच्चे करो। जो हमारे मुख में लार है बेटा, वहां से कौन सा एंजाइम सीक्रेट होता है, कौन सा एंजाइम लार ग्रंथियों से निकलता है? बच्चे बोल रहे हैं डी, डी ठोक दिया जाए तो भैया लो डी पर ही लगा दिया हमने टिक, बिल्कुल सही बात। तो हमारी जो लार होती है, ठीक है, ये डेली कितनी निकलती है, लार की मात्रा डेली कितनी निकलती है? आप लोग बताएंगे मैम एक से डेढ़ लीटर जो लार होती है वो हमारे मुख से डेली निकलती है, ठीक है। अब इस लार में ही पाए जाते हैं दो बेसिक एंजाइम। दो एंजाइम होते हैं भाई, कौन कौन से? एक तो बताया था लाइसोजाइम होता है, लाइसोजाइम जो भोजन के अंदर क्या करता है, बैक्टीरिया को मारता है, और दूसरा होता है ये एमाइलेज। दूसरा क्या है भाई, एमाइलेज। एमाइलेज किसका पाचन करता है, तो आप बताना कार्बोहाइड्रेट का। तो हमारे मुख के अंदर जो सबसे पहला पोषक पदार्थ है वो कार्बोहाइड्रेट है, जो पचना शुरू होता है, ठीक है। ट्रिप्सिन की बात करें तो ये आप लोगों के अग्नाशय से निकलता है। आपकी जो अग्नाशय ग्रंथि है, आपका जो पेनक्रियाज है, ये वहां से निकलता है ट्रिप्सिन। लाइपेज एंजाइम जो है ये भी आपकी अग्नाशय ग्रंथि से ही निकलता है। ये भी कहां से निकल रहा है भाई, अग्नाशय ग्रंथि से। पेप्सिन बनता है आप लोगों के पेट में, यानी पेट को हम अमाशय भी बोलते हैं, तो पेप्सिन बनता है हमारे अमाशय में, हम लोगों के गैस्ट्रस में। ये तीनों, ये जो आप लोगों का ट्रिप्सिन है और ये पेप्सिन है, ये किसका पाचन करते हैं भाई, ये पचाते हैं प्रोटीन, ये प्रोटीन का डाइजेशन करते हैं। जबकि जो लाइपेज होता है ये वसा का पाचन करता है, फैट का डाइजेशन, ठीक है। एमाइलेज की बात कर ली है, कार्बोहाइड्रेट का करता है, ठीक है। हाँ बेटा, बिहार की बायोलॉजी से बिल्कुल कर सकते हो आप, ठीक है, बिल्कुल कर सकते हो बिहार की बायोलॉजी। चलो बेटा कॉपी पेस्ट मत करो, बुक अगर नहीं आई है तो आप लोगों को क्या करना है, इंक्वायरी नंबर पर एक बार कॉल कर कर अपनी कंप्लेन लिखवा दो, उसका फिर सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। चलो ठीक है भाई राहुल, तो कॉपी पेस्ट ना करें बच्चे। आओ चलते हैं सातवें प्रश्न की तरफ। भोजन के पाचन की प्रक्रिया के दौरान होने वाले ऊर्जा परिवर्तन के प्रकार को बताएं। जब आप खाना खाते हो, खाना पचता है, तो कौन सी ऊर्जा कौन सी ऊर्जा में परिवर्तित होती है, ये आपको बताना है। Explain the type of energy change that occur during the process of digestion of food. तो आप बताएं कौन सी ऊर्जा कौन सी ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। रासायनिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट होगी, यांत्रिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में, रासायनिक ऊर्जा से प्रकाश ऊर्जा मिलेगी या प्रकाश ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा मिलेगी? जरा दिमाग लगाकर इसका आंसर बताओ सभी प्यारे बच्चे। चल रहे हैं ए के साथ ही, तो इसका मतलब तुम सभी दिमागदार व्यक्ति हो, सभी अच्छे से प्रश्न कर रहे हैं और बिल्कुल ए ही होगा प्यारे बच्चे इसका सही आंसर। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा भाई? ए होगा। भाई जो हम खाना खा रहे हैं उसको हमारे शरीर में केमिकल्स डाइजेस्ट कर रहे हैं। केमिकल क्या है? एक तरीके के एंजाइम, यानी जो आप खाना खा रहे हो, जो आपके शरीर में एंजाइम्स बन रहे हैं वो केमिकल ही है। तो रासायनिक ऊर्जा है केमिकल्स एंजाइम्स के पास, तो रासायनिक ऊर्जा से हमें मिल रही है हीट एनर्जी। तो प्यारे बच्चे रासायनिक ऊर्जा जो होती है वही कन्वर्ट हो जाती है ऊष्मीय, ठीक है। अगर आपको प्रकाश संश्लेषण की बात करें, भाई जब पौधे खाना बनाते हैं, पौधे क्या करते हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, जो प्रकाशीय ऊर्जा होती है, प्रकाशीय ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्जन हो जाता है। प्रकाशीय ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्जन हो जाता है, किसके अंदर? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के अंदर, ठीक है। समझ में आई भाई बात? तो हमारे शरीर में तो रासायनिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में बदलेगी, प्लांट के अंदर प्रकाश संश्लेषण में प्रकाशीय ऊर्जा केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। क्लियर भाई? आ जाओ आगे बात करते हैं। आ, मैम ये क्लास डेली होगी? हाँ जी प्यारे बच्चे, क्लास डेली होगी, ठीक। चलो आओ बात करते हैं आठवां प्रश्न, भोजन से प्राप्त ऊर्जा को कैसे मापा जाता है? बेटा केमिस्ट्री का प्रैक्टिस सेट चलता तो है सात आपका छह बजे, मैंने टाइम टेबल में दिखाया भी था आपको आज। तो बताएं, how is energy obtain from the food measured? जो आपके शरीर में ऊर्जा बन रही है उसको हम किसमें मापते हैं भाई, किसमें मापते हैं उसको हम? ठीक है, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताएंगे भाई किसमें मापते हैं? कैलोरीज में, कैल्विन में, फट में, एम्पियर्स में। तो आप बिल्कुल सही बता रहे हो सभी बच्चे, कैलोरीज में। जैसे कि भाई हमने खाया कार्बोहाइड्रेट, हमने भोजन के रूप में खाया कार्बोहाइड्रेट, तो जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं इनसे जो हमें एनर्जी मिलेगी उसको हम कैलोरीज में मापते हैं, या किलो कैलोरीज में भी कई बार इसको माप देते हैं। जैसे कि एक ग्राम अगर कार्बोहाइड्रेट हमने खाया तो उससे हमें 4.2 से 4.3 किलो कैलोरी एनर्जी हम लोगों को मिल जाएगी। तो कैलोरीज क्या होती है? एनर्जी होती है हमारे शरीर के अंदर। वैसे अगर हमने फैट खाया, अगर हमने वसा खाई तो वसा से ज्यादा मिलती है, 9.2 से 9.3 किलो कैलोरी एनर्जी फिर हमको मिलती है। तो ये किलो कैलोरीज क्या है? ये कैलोरीज होती हैं आपके शरीर में पाई जाने वाली एनर्जी, ठीक है। चलो आओ आगे बात कर रहे हैं नवा प्रश्न, छोटी आंत की आंतरिक दीवारों में उपस्थित अंगुलियों जैसी संरचनाओं को क्या कहा जाता है? जो तुम्हारी छोटी आंत है उसमें उंगली के जैसी हजारों संरचनाएं पाई जाती हैं, उनको क्या कहा जाता है? जल्दी से बताओ। Which what are the finger like structure present in the inner wall of small intestine called?
जो हमारी छोटी आंत है उसकी सतह पर हजारों उंगली के जैसी संरचनाएं होती हैं, उनको क्या कहते हैं? विली, आंत्ररस, रुमेन या फिर उपयुक्त में एक से अधिक। बच्चे बोल रहे हैं यहाँ पर भी ए। भैया तुम तो सारे इस बार क्लियर करके मानोगे एनए को, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो बेटा ए ही ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। इनको कहते हैं विली, या हिंदी में इनको रसांकुर के नाम से भी जानते हैं। हिंदी में रसांकुर भी कहते हैं और इंग्लिश में आप इनको विली भी कहते हैं। समझ में आ गई भाई बात? तो बहुत बढ़िया। ये विली या ये रसांकुर का काम क्या होता है, ये क्या काम करते हैं? तो इन्हीं का काम होता है पोषक पदार्थों का अवशोषण। तो यही करती हैं प्यारे बच्चे, पोषक पदार्थों का अवशोषण। जो आपके शरीर में पोषक पदार्थ पहुंचे हैं उनको एब्जॉर्ब करने का काम यही करती है। तो इनका काम होता है एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट, ठीक है। न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करती हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, सबको ये क्या करती हैं, एब्जॉर्ब करती हैं, ठीक है। आंत्रीय रस, आपको पता है आपकी छोटी आंत के अंदर आंत्रीय रस भी बनता है भाई। इस आंत्रीय रस में भी पांच प्रकार के एंजाइम आपको मिलते हैं। एक बार नाम याद कराती हूँ, इरिप्सिन मिलता है, माल्टेज, लैक्टेज, ठीक है, और आपको मिलता है प्यारे बच्चे सुक्रेज और लाइपेज वगैरह जो हैं, ये पांच तरीके के एंजाइम जो आपकी आंत्रीय रस में मिलते हैं। अब र्यूमेन कौन होते हैं भैया? जुगाली करने वाले जो जंतु होते हैं, जुगाली करने वाले जंतु, गाय भैंस वगैरह, जुगाली करने वाले जंतु, ठीक है, जो बैठे बैठे मुंह च्विंगम की तरह मुंह चलाते रहते हैं, तो वो हैं आपके रूमिनेंट्स जो होते हैं, जुगाली करने वाले, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, अब यहाँ पर उपयुक्त सभी तो है ही नहीं, तो यहाँ पे ए ऑप्शन यानी फर्स्ट नंबर का जो ऑप्शन है ये आपका सही हो जाएगा। आए आगे बात करते हैं हम लोग, दसवां प्रश्न है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? क्या है प्यारे बच्चे? हाँ बेटा, पेपर का लेवल जो हम करा रहे हैं प्रैक्टिस सेट में, जो हम क्लास में करा रहे हैं, यही रहेगा, ठीक है। तो बेफिक्र होकर मजे से सारी चीजों को पढ़ो और प्यारे बच्चे अपने एग्जाम को क्लियर करो, सिलेक्शन, ठीक। हाँ पेपर में यही क्वेश्चन है, सब पेपर के क्वेश्चन है बेटा। आओ बात करो, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? तो भाई जब हमारे पेट के अंदर जो भोजन पच रहा है उसको पचाने के लिए क्या आवश्यक है? हवा, पानी, एंजाइम या फिर खनिज? जल्दी बताओ। एयर, वाटर, एंजाइम्स यानी मिनरल या फिर मिनरल। तो सभी बच्चे बोल रहे हैं एंजाइम्स, बहुत बढ़िया। जैसे हम बार बार पढ़ते आ रहे हैं कि बहुत सारे एंजाइम हमारे आहार नाल के अंदर है, एमाइलेज, ट्रिप्सिन है ना, लाइपेज, ये बहुत सारे एंजाइम है जो खाने को पचाने का काम करते हैं। तो बहुत बढ़िया, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आए भाई आगे चलते हैं, नेक्स्ट ग्यारहवा प्रश्न है, अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? आपके रक्त के अंदर कार्बोहाइड्रेट भी मिल गया, आपके रक्त में प्रोटीन भी चली गई, सारे पोषक पदार्थ रक्त में घुल जाते हैं। तो अधिकतम कहाँ पर घुलते हैं बताओ? Where are maximum nutrient absorb into the blood. हमारे रुधिर में अधिकतम पोषक पदार्थ कहाँ घुलते हैं? बड़ी आंत में, मुख में, छोटी आंत में या फिर पेट में? बताओ जल्दी। Large intestine, mouth, small intestine या स्टमक? जल्दी से सभी बच्चे अपना आंसर बताएं भाई, जल्दी से। बेटा अगर पोल लगवाएंगे तो सिर्फ आंसर कर पाओगे, एक्स्ट्रा चीजों को नहीं पढ़ पाओगे, ठीक है। तो बार बार आप लोग कॉपी पेस्ट ना करें, चीजों को पढ़ें, ठीक है। सी ऑप्शन बच्चे बता रहे हैं, बहुत बेहतरीन, तो सी यहाँ पर सही होगा। क्यों? क्योंकि मैंने अभी भी बताया छोटी आंत के अंदर उंगली नुमा संरचनाएं होती हैं, विलाई जिनको कहते हैं, यही सारे पोषक पदार्थों को एब्जॉर्ब करती हैं और कहाँ मिला देती हैं? रुधिर में मिला देती हैं ले जाकर। तो इसका मतलब ज्यादातर एब्जॉर्प्शन की क्रिया स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होती है, छोटी आंत में। अच्छा, छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है? अगर हम छोटी आंत की लेंथ की बात करते हैं तो छोटी आंत जो होती है लगभग छह से साढ़े छह मीटर की होती है बेटा, छह से साढ़े छह मीटर लंबी होती है छोटी आंत। अगर इसकी मोटाई की बात करते हैं, विध की बात करते हैं कि मैम चौड़ी कितनी होती है, तो इसकी जो विध होती है, जो चौड़ाई होती है, लगभग 2.5 सेंटीमीटर होती है। यानी कि ये चौड़ाई में कम होती है और लंबाई में ज्यादा होती है, इसीलिए इसको कहा जाता है छोटी आंत, ठीक है। जबकि बड़ी आंत की लेंथ की अगर हम लोग बात करते हैं, बड़ी आंत की अगर हम लंबाई की बात करते हैं, तो बड़ी आंत की जो लंबाई होती है वो एक से डेढ़ मीटर होती है ओनली, ठीक है। जबकि चौड़ाई ज्यादा होती है, लगभग तीन से चार सेंटीमीटर की इसकी चौड़ाई होती है, तो इसीलिए ये क्या होती है प्यारे बालक, बड़ी आंत होती है। आ जाओ आगे बात कर रहे हैं अब हम। बारहवां प्रश्न है, मुख में स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? By whom is starch digested into sugar in the mouth. आपके माउथ के अंदर जब कार्बोहाइड्रेट पचते हैं, और ये जो स्टार्च है कार्बोहाइड्रेट का ही टाइप है, ये कन्वर्ट हो जाता है शुगर में यानी ग्लूकोज में। तो स्टार्च ग्लूकोज में जब पचता है, किसके कारण पचता है बताओ? एमाइलेज या फिर टॉयलिन, पेप्सिन या फिर लाइपेज? जल्दी बताओ क्या होगा यहाँ पर सही आंसर। जल्दी बताएंगे सभी बच्चे यहाँ पर क्या होगा सही answer. Hundred percent B answer, hundred percent A answer बच्चे कमेंट कर रहे हैं। तो बेटा यहाँ पर आप लोगों का जो माउथ होता है, मैंने बताया था जो माउथ होता है आप लोगों का, जो मुख होता है हम लोगों का, मुख के अंदर पाए जाते हैं, अभी बताया था दो एंजाइम, एक तो लाई, लाइसोजाइम और एक होता है एमाइलेज। तो ये जो एमाइलेज होता है यही करता है प्यारे बच्चे कार्बोहाइड्रेट का पाचन। तो आप लोग बताकर चलेंगे ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, ठीक है। ए ऑप्शन क्या होगा भाई, सही। अब देखो यहाँ पर एक चीज जो भी ए वाले बच्चे बता रहे हैं वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, लेकिन एमाइलेज जो होता है ये आप लोगों के अग्नाशय में भी होता है। एक बात सुनना, सभी बच्चे एमाइलेज जो बता रहे हैं वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, लेकिन अगर हम आप लोगों के अग्नाशय की बात करें, अगर हम आप लोगों के अग्नाशय की बात करते हैं, पेनक्रियाज की बात करते हैं, तो भैया एमाइलेज तो पेनक्रियाज में भी होता है, एमाइलेज तो पेनक्रियाज में भी होता है, लेकिन एमाइलेज तुम्हारे मुख में भी होता है। तो मैम दोनों में अंतर क्या है? तो मुख में जो होगा ना उसको हम लारीय एमाइलेज बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? लारीय एमाइलेज बोलते हैं, या इसी को एक और नाम से जानते हैं, टॉयलिन के नाम से, इसी को टॉलिन के नाम से भी जानते हैं। अब हमें यहाँ पे लारीय एमाइलेज तो लिखा हुआ है नहीं, जो हम ए ऑप्शन के साथ चले, है ना, हमें यहाँ लारीय एमाइलेज तो लिखा हुआ है नहीं, तो इसका मतलब अगर हम दूसरा ऑप्शन देखते हैं टोलिन, लारीय एमाइलेज को टोलिन कहते हैं। तो जो भी बच्चे ए के साथ जा रहे हैं वो सही है, बट बेटा एग्जाम में ये गलती मत करके आना जो आप यहाँ कर रहे हो। तो इसीलिए इसका क्या ऑप्शन लगाकर चलेंगे, इसका होगा बी सही। टोलिन करता है प्यारे बच्चे ये काम, ये काम करता है कौन? टोलिन। समझ में आई ना बात? तो कभी भी आपको पूछे कि मुख के अंदर कौन कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करेगा, अगर ऑप्शन में केवल एमाइलेज है, टॉयलिन दिया हुआ ही नहीं है, तो फिर तो एमाइलेज लगा के आना मजबूरी है। लेकिन जब एमाइलेज भी और टोलिन भी है तो एमाइलेज मत लगा के आना, क्योंकि अग्नाशय की बात कर रहा है, फिर आप फिर लगाकर आओगे टोलिन प्यारे बच्चे। समझ में आई ना बात? हाँ, तो जो ए लगा रहे थे और खुश हो रहे थे वो सही थे, लेकिन कहीं ना कहीं गलती भी कर रहे थे। अब ये गलती मत करके आना एग्जाम में, क्लियर? तो प्यारे बच्चे इसका बी ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। क्लियर? चलो आ जाओ अब आगे बात करते हैं। पेप्सिन का मैंने अभी भी बताया है, तुम्हारे अग्नाशय में होता है, ठीक है, जो तुम लोगों का अमाशय होता है, पेट, उसमें पाई जाती है। बेटा लाइपेज की अगर बात करें तो ये भी पाया जाता है आप लोगों के पेनक्रियाज के अंदर, पेनक्रियाज के अंदर, ठीक है। चले भाई आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। थर्टी नंबर का प्रश्न क्या कह रहा है? पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है। तो बताओ भाई पाचन तंत्र का हिस्सा कौन सा यहाँ पर नहीं है? पाचन तंत्र तुम्हारा जो digestive system है उसका कौन सा यहाँ पर पार्ट नहीं है? Not part of digestive system. Liver, पित्ताशय, कॉर्निया या आंत्र। हमारे digestive system का पार्ट कौन सा नहीं है? बड़े धड़ल्ले से बच्चे कमेंट कर रहे हैं मैम सी लगा दो सी, ये तो बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन हमें दिख गया। तो बिल्कुल सही बात, कॉर्निया। कॉर्निया तुम्हारी आंख से संबंधित है बेटा, ये तुम्हारे पाचन तंत्र का अंग नहीं है, ये आंख का भाग है कॉर्निया जो होता है। और कॉर्निया तुम्हारी आंख का ऐसा भाग है जो खिड़की की भांति काम करता है।
खिड़की की भांति। यही है जो खिड़की की भांति कार्य करता है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि आंख का कौन सा भाग है जो खिड़की की भांति काम करता है, तो कॉर्निया। और कॉर्निया को ही हम लोग क्या करते हैं, दान करते हैं। जब भी हम अपनी आंखें दान करते हैं तो कॉर्निया ही दान किया जाता है, ठीक है। तो कॉर्निया को ही हम लोग क्या करते हैं भाई, दान करते हैं। क्लियर? तो कॉर्निया हो गया आप लोगों का सही आंसर यहाँ पर, तो सी बिल्कुल सही होगा। भाई लीवर जो है ये भी हमारे पाचन तंत्र का हिस्सा है, है ना। लीवर आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, आपको पता है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है लीवर, ठीक है, सबसे बड़ी ग्रंथि है, सबसे बड़ी ग्रंथि या ग्लैंड बोल सकते हो। बेटा पित्ताशय में भी बताया कि लीवर जो पित्तरस निकालता है वो पित्ताशय में जाकर जमा होता है। क्लियर? इंटेस्टाइन के बारे में बातें चली रही है बहुत देर से। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लिया जाए। फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, मानव के आमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है। अब बताओ ये एक्स क्या है, ठीक है, जल्दी से बताओ ये एक्स क्या है। मैम जीडी का प्रैक्टिस सेट, जीडी का प्रैक्टिस सेट भी आप लोगों का चलेगा जल्दी होली के बाद, ठीक है, होली के बाद चलेगा। बेटा मैंने बताया था कि जो लीवर है ना वो आहार नाल का भाग नहीं है। यहाँ पे आहार नाल थोड़ी कह रहा है बेटा, यहाँ पे कह रहा है पाचन तंत्र का भाग कौन नहीं है। तो पाचन तंत्र का भाग तो है, आहार नाल का भाग नहीं है लीवर। समझ में आ रही है ना बातें? पाचन में तो रोल निभा रहा है भाई, हमने पढ़ा था ना digestive system में लीवर को, जब मैंने पाचन तंत्र पढ़ाया तो लीवर भी पढ़ाया था। इसका मतलब पाचन तंत्र का भाग तो है लीवर, लेकिन आहार नाल का भाग नहीं है। क्वेश्चन को ऐसे ही तो पढ़ना है ध्यान से, क्वेश्चन आते वही है, बस लैंग्वेज ही तुम्हें घुमा देती है। अब कई बच्चे यहाँ लीवर को ही ठोक कर आते, अब लीवर नहीं है, गलत आंसर हो जाता लीवर, तो यहाँ पे कॉर्निया ही आपको लगाना है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट। अब यहाँ पे बच्चे बता रहे हैं कि मानव के शरीर में एक्स अम्ल होता है, तो एक्स क्या है? तो भैया सबका आंसर मुझे दिख रहा है सी, लगा दो सी, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो एच सी एल जो होता है तुम्हारे पेट के अंदर, यही होता है आप लोगों का क्या, अम्ल। एच सी एल जो है यही अम्ल प्रेजेंट है आपके पेट में। अच्छा ये काम क्या करता है एच सी एल, इसके कार्य क्या है भाई? तो एच सी एल जो होता है ये एक तो जीवाणु को मारता है बेटा, आपके पेट में जो खाना है उसमें जो जीवाणु चले जाते हैं, जीवाणु को मारता है ये, एक काम तो ये हो गया इसका, किल बैक्टीरिया। दूसरा ये भोजन को अम्लीय बनाता है भाई, भोजन को अम्लीय बनाने का काम होता है इसका, आपके पेट में जो खाना है उसको अम्लीय बनाता है। तीसरा इसका काम होता है जो तुम्हारे पेट में एंजाइम बन रहे हैं ना उनको एक्टिव करता है, तो तीसरा काम होता है एंजाइम्स को सक्रिय करता है, एंजाइम को सक्रिय करने का काम करता है ये, तीसरा काम ये हो गया इसका। तो ये तीनों काम आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं एचसीएल के। क्लियर? चलो आ जाओ आगे बात करते हैं।
अच्छा, एसिटिक एसिड किसमें होता है? सिरके में होता है, सबको पता है, सिरका तुम खाते हो, है ना, सिरके में होता है। मैथेनोइक एसिड, या आप लोग कई बार बोल देते हो कि चींटी जब हमें काट लेती है, लाल चींटी, तो उसके डंक में मैथेनोइक एसिड या लैक्टिक एसिड होता है बेटा, ठीक है। तो आप लोग बता सकते हो मैथेनोइक एसिड कहाँ होता है? लाल चींटी। सिट्रिक एसिड नींबू वगैरह खट्टी चीजों में आप लोगों को देखने को, ठीक है, जो नींबू होते हैं, खट्टी चीजें, खट्टे फल। आओ आगे बात कर रहे हैं। पंद्रहवां प्रश्न क्या कहता है भाई? आ, बेटा आंसर की के बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता कि कब आएगा, ठीक है। फॉर्मिक एसिड या आप लोग जो दूध होता है, दूध में लैक्टिक एसिड है, जो लाल चींटी तुम्हें काटती है, फॉर्मिक एसिड या मोथेनोइक एसिड, दोनों उसको आप बोल सकते हैं, ठीक है। चलो आओ पंद्रहवां प्रश्न क्या होता है? मनुष्य के मुख गुहा में निम्न में से किसका पाचन शुरू होता है? तो जब हमारे मुख गुहा में खाना जाता है और खाने में कौन सा पोषक पदार्थ है जिसका पाचन शुरू हो जाता है हमारे मुख के अंदर? बताओ, प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट या उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत बढ़िया प्रश्न है, कई बार आज ही की क्लास में बताया है, जल्दी से बताओ क्या होगा सही। सी फोर करेक्ट मुझे नजर आ रहा है भाई, सी फोर करेक्ट बिल्कुल, या सी फोर कार्बोहाइड्रेट। तो बिल्कुल सही बात भाई, जब हमारे मुख में खाना जाता है, जब हम मुख में खाना डालते हैं तो सबसे पहला पोषक पदार्थ जो है वो कार्बोहाइड्रेट ही है, जिसका होता है पाचन, ठीक है। कौन सा एंजाइम? टोलिन करता है इसका पाचन, या फिर उसी को बोलते हैं लारीय एमाइलेज। क्लियर हो गई भाई बात? चलो बहुत बढ़िया। फिर दूसरे नंबर पर तुम्हारे पेट में जाकर पचता है क्या? तुम्हारे पेट में जाकर पाचन होता है प्रोटीन का। कौन करता है? पेप्सी, बताया था ना। चलो उसके बाद धीरे धीरे सारे पोषक पदार्थ पचते हैं। आओ आगे बात कर रहे हैं। सिक्सटीन नंबर का प्रश्न क्या है भाई? सिक्सटीन नंबर का प्रश्न, रोज मैम रोज चलती है क्लास, बेटा रोज चलेगी, आज शुरू हुई है, कल आज से डेली चलेगी एक बजे, ठीक है। चलो आ जाओ आगे बात करते हैं। हाँ बेटा अब तबीयत ठीक है। अब देखो, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्न में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं? In which the digestion process protein are converted into which of the following substance. भाई बात प्रोटीन की चल रही है ना, प्रोटीन की, जो प्रोटीन हम लोग खाते हैं ये पाचन क्रिया के दौरान या जब प्रोटीन का कंप्लीट डाइजेशन हो जाता है वो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं ये पूछ रहा है। वसा में, ग्लूकोज में, अमीनो एसिड में या शर्करा में। तो देखो जब प्रोटीन का पाचन होता है तो पहले प्रोटीन टूटते हैं पेप्टोन्स, ठीक है। अब उसके बाद ये कन्वर्ट हो जाते हैं एमाइनो एसिड, अमाइनो अम्ल में, अमीनो अम्ल में, अमाइनो एसिड। तो आपको पूछ रहा है कि प्रोटीन जब खाई तो खाई ये वाली फॉर्मेट थी, फिर ये इतने छोटे पार्टिकल में टूटा, फिर ये और छोटे पार्टिकल में टूटा, जिनको कहते हैं अमीनो एसिड। तो बिल्कुल सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोगों का सही। तो प्रोटीन की अगर बात करते हैं तो प्रोटीन का डाइजेशन होता है अमीनो एसिड। अगर हम कार्बोहाइड्रेट की बात करते हैं।
अगर हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स की, तो ये टूटते हैं प्यारे बच्चे किसके अंदर? कार्बोहाइड्रेट का जो डाइजेशन होगा वो आप बताओगे ग्लूकोज में होता है, या आप ऐसे भी लिख सकते हो स्टार्च में टूटते हैं पहले, फिर ये टूट जाते हैं ग्लूकोज के अंदर, फिर ये टूट जाते हैं ग्लूकोज के अंदर। ठीक है, चलो आगे बात करें फैट की, तो भैया फैट टूटते हैं फैटी एसिड, फैट टूटते हैं फैटी एसिड में, वसीय अम्ल में। तो सी ऑप्शन यहाँ पे हम लेकर चलेंगे सही। ठीक, आ जाओ नेक्स्ट। सत्रहवां प्रश्न है, अमाशय द्वारा स्रावित रस भोजन का आसानी, भोजन को आसानी से पचा लेते हैं, लेकिन अमाशय स्वयं इन पाचक रसों से अप्रभावित रहता है, क्योंकि भाई सिंपल लैंग्वेज में अगर बात करें तो तुम्हारे पेट के अंदर जो अम्ल है, उस पेट से, उस अम्ल से जो तुम्हारा पेट है वो कभी जलता नहीं है। क्यों नहीं जलता बताओ? जबकि खाने को तो अच्छे से पचा रहा है एचसीएल, लेकिन पेट उससे नहीं जल रहा है। एक एसिड है भाई, अम्ल है, तो पेट क्यों नहीं जल रहा है उससे बताओ। अमाशय की दीवार की दीवार श्लेष्मा के द्वारा सुरक्षित रहती है, यह कठोर कोशिकाओं का बना होता है, यह स्टील की बनी होती है, इनमें से कोई नहीं। जो बच्चे सी के साथ जाएंगे ना वो तो पिटेंगे। तुम्हारा पेट स्टील का बना हुआ है क्या, ये बताओ? तुम्हारा पेट स्टील का बना हुआ है क्या? अभी तक मुझे बी ऑप्शन वाले ज्यादा बच्चे दिख रहे थे, जैसे ही मैंने क्वेश्चन को पढ़ा कन्वर्जन आप लोगों का एक ही तरफ हो गया। तो इसका मतलब है कि जो बच्चे हैं वो मेरे पढ़ने पर ही क्वेश्चन को समझ रहे हैं, खुद नहीं समझ पा रहे हो। ऐसा क्यों भाई? अब जो बच्चे ए के साथ जा रहे हैं वो बिल्कुल सही है बेटा, क्योंकि आपको मैंने बताया था कि हमारा जो पेट होता है के अंदर एक श्लेष्मा की परत पाई जाती है, म्यूकस की लेयर होती है तुम्हारे पेट के अंदर। तो हमारे पेट में म्यूकस की एक लेयर होती है, यही लेयर अम्ल के प्रभाव से हमारे पेट को बचाती है। मान लो ये तुम्हारा पेट है भाई इस तरीके से, ठीक है, इस पेट में बैठा हुआ है एचसीएल। अब एचसीएल पेट को क्यों नहीं जला रहा? क्योंकि पेट के चारों तरफ ऐसे ऐसे क्या है बेटा, एक झिल्ली है, उस झिल्ली का नाम है म्यूकस मेम्ब्रेन, श्लेष्मा की परत। तो यही तुम्हारे पेट को प्रोटेक्ट रखती है, यही प्रोटेक्शन। क्लियर भाई, समझ में आई? आ जाओ आगे बात करते हैं। नेक्स्ट अठारहवां प्रश्न, पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थों का कौन सा अंग चूषण करता है? Which organ absorb toxic substance present in the digested food? तो आपके भोजन के अंदर जब खाना पच जाता है उसमें जो टॉक्सिन होते हैं वो कहाँ पर जाकर स्टोर हो जाते हैं, या टॉक्सिन को कौन एब्जॉर्ब करता है बताओ? अमाशय, अग्नाशय, वृक्क या फिर आपका यकृत, स्टमक, पैनक्रियाज, किडनी या फिर लीवर। तो जो टॉक्सिन है मैंने बताया था आपके खाने के, या जो भी कोई अल्कोहल पीता है, या जो भी अब आप विषैले दूषक पदार्थ खाते हो, तो तुम्हारा क्या खराब होता है बताना। अगर मैं तुम्हें एक ऑप्शन दूं, भाई अगर तुम रोज बाजार का खाना खा रहे हो, चिल्ली पटैटो, मोमोज, बर्गर, दुनिया भर के सड़े भुसे तेल में बने हुए खाने तुम खा रहे हो, तो तुम्हारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होगा बताओ? तुम्हारा क्या खराब हो जाएगा फिर बताओ? सीधा सीधा लीवर खराब होगा ना, होगा। लीवर ही तो खराब होता है। जब भी तुम बाजार के पैक्ड फूड खाते हो तो तुम्हारा लीवर खराब होता है। इसका मतलब लीवर ही सारे टॉक्सिन को लेकर जा रहा है अपने अंदर। जितने विषैले पदार्थ है सब लीवर में जमा होते हैं और इसी कारण लीवर तुम्हारा टै बोल जाता है। तो बेटा बिल्कुल डी ऑप्शन सही होगा, क्योंकि लीवर ही सारे विषैले पदार्थों को एब्जॉर्ब करता है अपने अंदर। इसीलिए जो अच्छा अच्छा खाते हैं लीवर भी अच्छा रहता है फिर, क्योंकि टॉक्सिक लीवर में जमा ही नहीं होंगे, लीवर मुस्कुराएगा, खुश होगा, नाचेगा, गाएगा, धूम मचाएगा। ठीक, तो समझ में आ गई बात, बिल्कुल डी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा सही। आ जाओ नेक्स्ट, उन्नीसवां प्रश्न, पेप्सिन है एक, पेप्सिन क्या है बताओ भाई? पेप्सिन is आ, पेप्सिन क्या है प्यारे बच्चों? पेप्सिन क्या है जल्दी से बताओ। पेप्सिन, अब कोई ये मत बोलना कि कोको कोला है, पेप्सी है, नाम से पता चल रहा है पेप्सिन यानी पेप्सी है, पेप्सी तो ऑप्शन में भी नहीं है। एंजाइम है, हार्मोन है, विटामिन है, खनिज है। तो पेप्सिन बार बार पढ़ते आ रहे हैं, एक एंजाइम है, है ना, ए बिल्कुल सही है, तुम्हारे पेट में बनता है। तो मैंने क्लास में देखो पै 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 गाना बताया था, पैसे पेट, पैसे पेप्सिन, पैसे पेप्टोन, पैसे प्रोटीन, तो कितने पै हो गए भैया, पै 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 पै। तो पेट में बनता है पेप्सिन, पेप्सिन प्रोटीन का पाचन करता है, प्रोटीन को तोड़ता है पेप्टोन में, सीधी सी बात। तो आपके पेट में पाया जाता है ये पेप्सिन होता है। क्लियर भाई? अभी अभी आज की क्लास में मैंने आपको बताया भी था। अच्छा, हार्मोन जो होते हैं इनको कौन बनाता है? हार्मोन बनाते हैं हमारे शरीर में हमारी ग्रंथियां, जो हमारे शरीर में हमारी ग्लैंड्स होती हैं वो बनाती हैं हार्मोन। ठीक है, विटामिन आप खाते हो फल सब्जियों के द्वारा। एक विटामिन ऐसी है जो हमारे शरीर में खुद बनती है। कौन सी विटामिन है जो हमारे शरीर में बनती है? आप बताकर चलोगे विटामिन डी, जिसका जिसको हमारा शरीर खुद बनाता है। विटामिन डी जिसका केमिकल नेम क्या है? कैल्सीफेरोल, पढ़ेंगे हम। और मिनरल्स में आते हैं आपका कैल्शियम हो गया, ठीक है, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, आयोडीन हो गया, ये सब खनिज पदार्थ है, मिनरल है। क्लियर? आ जाओ नेक्स्ट, बीस नंबर के प्रश्न पर पहुंचे हैं। आमाशय द्वारा स्रावित बलगम की भूमिका क्या है? बलगम मतलब वही है म्यूकस, जो तुम्हारे पेट के अंदर म्यूकस की परत थी, उसका काम क्या है? What is the role of mucus secreted by the stomach? जो आपके पेट में म्यूकस बनती है जी कोशिकाओं के द्वारा बनती है, जी सेल्स तुम्हारे पेट में होती है, जी कोशिका, वो बनाती है म्यूकस। अब ये म्यूकस जो तुम्हारे पेट में बन रहा है इसका काम क्या है? आमाशय की परत की रक्षा करना, वसा को पचाना, भोजन में कीटाणुओं को मारना या प्रोटीन को पचाना। क्या काम होता है पेट की आमाशय परत का?
रक्षा करना, बिल्कुल सही बात। तो आपके पेट की परत की रक्षा करता है ये HCl से, HCl hydrochloric acid, क्योंकि इसका पीएच मान डेढ़ से दो होता है, इसकी जो पीएच वैल्यू है बड़ा ही कम पीएच मान लिए हुए होता है ये, तो जला सकता है। तो प्रोटेक्शन देने का काम कौन करता है? ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? इक्कीसवां प्रश्न, पाचन के संदर्भ में गलत कथन को पहचाने। भाई रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है बताओ जल्दी से। रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है? अवशोषण स्वांगीकरण से पहले लेकिन पाचन के बाद होता है। स्वांगीकरण अंतर्ग्रहण से पहले लेकिन अवशोषण के बाद होता है। पाचन निष्कासन से पहले लेकिन अंतर्ग्रहण के बाद होता है। स्वांगीकरण और अवशोषण दोनों अंतर्ग्रहण से पहले होते हैं। बता दो जल्दी से, दिमाग घुमा होगा आधे बच्चों का तो। बेटा बताओ कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है? तो देखना जरा, अभी अभी मैंने पांच चरण बताए थे आपको पाचन के, कौन कौन से? सबसे पहले आता है, अब मैं हिंदी में ही बताती हूँ, सबसे पहले आता है आप लोगों का अंतर्ग्रहण। अंतर्ग्रहण अभी अभी बताया भी था आप लोगों को। उसके बाद आता है पाचन, उसके बाद आता है अवशोषण, उसके बाद आता है बेटा आ, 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 वो आत्मसातकरण या स्वांगीकरण बोलते हैं जिसको, स्वांगीकरण, ठीक है। और इसके बाद आता है लास्ट में उत्सर्जन। तो इनका सीक्वेंस आपको आगे पीछे करके दे रखा है इन्होंने। तो बताओ, अवशोषण स्वांगीकरण से पहले, भैया अवशोषण जो है वो स्वांगीकरण से पहले तो है लेकिन पाचन के बाद होता है, लेकिन पाचन के बाद होता है, तो सही बात हो गई ना ये तो, ये तो सही है पहला वाला स्टेटमेंट। फिर कह रहा है स्वांगीकरण अंतर्ग्रहण से पहले, स्वांगीकरण जो होता है ये अंतर्ग्रहण से पहले होता है, तो भैया पहले तो अंतर्ग्रहण है, दूसरे नंबर पर पाचन है, तीसरे पर ये, ये तो चौथे पर होता है, तो अंतर्ग्रहण से पहले कैसे हो गया? गलत नहीं दिख रही तुम्हें ये बात? भैया ठोक कर चलोगे डी बी ऑप्शन को, गलत है, गलत बी, बी ऑप्शन क्या हो गया हमारा? गलत है बी ऑप्शन। आ जाओ आगे बात कर रहे हैं नेक्स्ट बाईसवां प्रश्न, मानवों में आहार नाल का इनमें से कौन सा भाग अपशिष्ट पदार्थ का उत्सर्जन करता है? In humans which of the following part of the alimentary canal expel waste. आपके शरीर के अंदर कौन सा भाग है जो वेस्ट को बाहर निकालता है? जल्दी बताओ। अपशिष्ट पदार्थ का उत्सर्जन कौन करता है? तो मैंने बताया था भाई मल द्वार के द्वारा हम मल को बाहर निकाल देते हैं, बताया था ना। जो आपका मल होता है वो एनस के जरिए बाहर निकल जाता है। एलिमेंट्री कैनाल का अंतिम भाग होता है ये मल द्वार, अंतिम भाग है, और इसी से हम मल को अपने शरीर से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। अब प्यारे बच्चे, जो आपकी बड़ी आंत में टॉक्सिन बनते हैं, बड़ी आंत के अंदर जो विषैले पदार्थ बनते हैं, उनको अपने अंदर लेने का काम करता है ये अपेंडिक्स जो। तो अपेंडिक्स बड़ी आंत से जुड़ी हुई संरचना है और ये बड़ी आंत में जो विषैले पदार्थ बनते हैं उनको अपने अंदर जमा करती है अपेंडिक्स जो। बाकी इन दोनों के बारे में पढ़ते आ रहे हो तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा वसा के पायसीकरण में शामिल होता है? बताओ, which of the following is involve in emulsification of fat. भाई फैट का इमल्सिफिकेशन क्या होता है? फैट का इमल्सिफिकेशन क्या है जल्दी बताओ। यानी वसा को छोटे छोटे अंगों में, छोटे छोटे भागों में तोड़ना। जो फैट तुमने खाया वो इतना बड़ा बड़ा था, इसी फैट को इतने इतने भागों में तोड़ने का जो काम करता है, इतने बड़े बड़े मॉलिक्यूल को छोटे मॉलिक्यूल में तोड़ने का काम कौन करता है? तो जल्दी से बताओ क्या। हाँ भाई बताओ प्यारे बच्चों, तो आप लोग बताओगे ये काम करता है हमारा यकृत यानी लीवर। तो लीवर ही निकालता है पित्तरस, ठीक है, पित्तरस निकाल रहा है तो पित्तरस ही कर रहा है वसा का पायसीकरण। आ जाओ नेक्स्ट, निम्न में से किस जीव की छोटी आंत अपेक्षाकृत लंबी होती है? भाई छोटी आंत किसमें ज्यादा लंबी होगी, बाघ में, गाय में, मनुष्य में या शेर में? तो बताना गाय में। क्यों? क्योंकि गाय होती है शाकाहारी, तो शाकाहारी जो होते हैं इनके अंदर जो छोटी आंत है, ये शाकाहारी खाते हैं घास, वनस्पति, तो इसको पचाने के लिए ज्यादा लंबी आंत की जरूरत होती है। तो इसीलिए बताओगे कि जो शाकाहारी होते हैं इनकी आंत ज्यादा लंबी होती है क्योंकि ये घास खाते हैं, ठीक है। आ जाओ आगे बात करते हैं पच्चीसवां प्रश्न, मानव इनमें से किसे नहीं पचा सकता? Which of these can not be digested by human. तो भाई जब मानव की बात होती है तो मानव सेल्यूलोज का पाचन नहीं कर सकता, ये गाय भैंस पचा सकती हैं। तो हम स्टार्च भी पचा लेंगे, अमीनो एसिड प्रोटीन है इनको भी पचा लेंगे। ग्लाइकोजन क्या है? संचित ऊर्जा है हमारे शरीर में, संचित ऊर्जा है बेटा, ठीक है, ये हमारे शरीर में संचित ऊर्जा होती है, स्टोर एनर्जी। तो बेटा हम सेल्यूलोज को नहीं पचा सकते। तो प्यारे बच्चों ये थे आज की क्लास के 25 क्वेश्चंस। कितना आप लोगों ने स्कोर करा, कितने क्वेश्चंस आप लोगों के ठीक रहे, क्लास कैसी लगी, अपने रिव्यू जरूर कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और कल इसी टाइम हम लोग मिलेंगे नए नए क्वेश्चंस के साथ। तो तब तक के लिए सभी प्यारे बच्चों को नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय हिंद, जय भारत। और आपकी फिजिक्स की क्लास भी आज ही शुरू, मैंने टाइम टेबल में बता दिया था। तो प्यारे बच्चों मिलेंगे कल, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे, जय हिंद, जय।